महाशिवरात्रि के लिए आज साबूदाने के एक ऐसे कटलेट्स बनाएंगे जिसको बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन टेस्ट में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट है। इसको व्रत में ही नहीं, किसी भी पार्टी, बरसात के मौसम या गैस आने पर बना सकते हैं। कटलेट्स बिना साबूदाने को भिगोए बनते हैं और बहुत ही क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसकी आवाज़ आप, इसकी आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा ये कितने क्रिस्पी बने हैं। और एक मैं आपको अभी तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना अच्छा टेक्सचर आया है इसका। और आपको खाने की आवाज़ से पता चल रहा होगा कि कितने क्रंची बने हैं और अंदर से कितने सॉफ्ट हैं। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छा स्नैक्स है।
Friends, welcome back my channel Rita's Dhaba. अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे आपको मेरी इसी तरह की इजी, टेस्टी और सुपर हिट रेसिपी देखने को मिलेंगी। सबसे पहले साबूदाना कटलेट्स को बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत है देख लेते हैं। यहाँ मैंने लिया है 100 ग्राम साबूदाना यानी एक बाउल, और इसको मैंने गीले कपड़े से पोंछ लिया है। और यहाँ मैंने लिए है पीनट जिनको मैंने क्रश कर लिया है। मैंने इसको पीसा नहीं है क्योंकि इसकी बाइट जब कटलेट्स में आती है बहुत अच्छी लगती है। दो मैंने मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं। मसाले में लिया है एक चम्मच साबुत जीरा, आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और सेंधा नमक, क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। धनिया पत्ती और हरी मिर्च ली है और साथ में ही ली है काली मिर्च, जिसको हम क्रश कर कर डालेंगे। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें, हर चीज़ का एक अपना बाइट में टेस्ट आएगा आपको। तो चलिए बनाना भी स्टार्ट करते हैं। ये यहाँ सबसे पहले मैंने लिया है मिक्सी जार, जिसमें मैं अपने साबूदाना को पीस लूँगी। और ये देखिए साबूदाना हमारा पिस गया है। ये एकदम देखिए रेत रेत की तरह बिखर रहा है, तो मैंने इसको एकदम पाउडर फॉर्म में नहीं पीसा है, इसी तरह से थोड़ा दरदरा पीसा है। अब मैंने लिया है एक बड़ा सा बाउल और उसमें मैं निकाल लेती हूँ ये साबूदाना का पाउडर जो हमने बनाया है अभी। अच्छे से झाड़ लीजिएगा क्योंकि बहुत ही टेस्टी बनता है ये कटलेट्स, एक भी नहीं बचने वाला है जब भी आप इसको बनाएंगे। और साथ में ही बड़े वाले ग्रेटर से मैं इन आलूओं को इस तरह से ग्रेट कर लूँगी, उबले हुए आलूओं को। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, एक बार ज़रूर इस बार ट्राई कीजिएगा आप इस शिवरात्रि पर। और ये देखिए मैंने आलूओं को ग्रेट कर लिया है। अब डाल देंगे इसमें अपना मूंगफली का दाना, जीरा और भुना हुआ जीरा पाउडर, नमक, ग्रीन कोरिएंडर लीव्स और जो हमने हरी मिर्च बारीक बारीक काटी थी उनको भी। और अब डाल दूंगी मैं क्रश किया हुआ अपना ये ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर को पाउडर के फॉर्म में आप नहीं डालें, इस तरह से क्रश कर कर डालें तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पर्सनली मुझे बहुत पसंद है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और अभी देखिए इनको सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हमने साबूदाना को ड्राई पीस कर डाला है, तो शायद ये जो आलूओं का मॉइस्चर होता है उसको ये थोड़ा सा सोख लेगा, तो शायद आपका जो ये डो है वो थोड़ा ड्राई लगे, तो आप इसमें थोड़े से बॉयल आलू डाल सकते हैं, तो इससे वो एकदम डो के अच्छे से फॉर्म में आ जाएगा। तो ये देखिए रेडी है हमारा मिक्सचर। चलिए कटलेट बनाने स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने घी से हाथों को ग्रीस कर लिया है। छोटा सा पार्ट इस तरह से लेंगे और आप इसको दबा दबा कर इस तरह से पहले राउंड कीजिए। यहाँ आप शेप कोई भी अपनी पसंद की दे सकते हैं। आप बॉल की तरह बना सकते हैं, फिंगर की तरह लंबे लंबे बना सकते हैं, या इस तरह से कटलेट्स के जैसे टिक्की के जैसे बना सकते हैं। किसी भी शेप में बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ईजी रेसिपी है और एकदम बनकर रेडी हो जाती है। तो देखिए इसी तरह से मैं बाकी के सारे कटलेट्स बना लेती हूँ जल्दी जल्दी से, और उसके बाद हम करेंगे इनको फ्राई। तो ये देखिए सारे कटलेट्स हमारे रेडी हैं, तो चलिए फ्राई कर लेते हैं अभी। यहाँ मैंने तेल को कढ़ाई में गरम करने रख दिया था। ये मूंगफली का तेल है, आप जो व्रत में भी खाते हैं आप कोई भी तेल ले सकते हैं, या आप इनको देसी घी में भी फ्राई कर सकते हैं। अब एक एक कर कर हम इन सभी कटलेट्स को आराम से डालेंगे। तेल गरम है तो इसलिए थोड़ा सा संभल कर डालिएगा, और यहाँ हमें गैस जो है वो सिम पर ही रखनी है पूरी प्रोसेस में। ये एक साइड से थोड़े से पक चुके हैं तो मैं इनको अभी पलट देती हूँ। आराम से पलटिएगा, थोड़े से चिपक जाते हैं ये आपस में। तो ये देखिए अलट पलट कर मैंने इनको अच्छे से पका लिया है। अब यहाँ देख रहे होंगे आप एक कटलेट्स में इस तरह का कुछ निकल आया है ऊपर अदरक के जैसे। तो ये जब भी निकले तो तेल बहुत चटकता है, तो आप अपने हाथ और फेस को थोड़ा सा बचा कर रखें जब भी आप इनको फ्राई करें। देखिए कितने रेडी हैं, आवाज़ सुन सकते हैं आप कितने क्रिस्पी बने हैं ये। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान रेसिपी है। इसी तरह से मैं अपना दूसरा बैच भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी, अलट पलट कर कर इनको अच्छे से पका लेंगे हम। ये देखिए कटलेट्स हमारे रेडी हैं, तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। और देखिए कितना अच्छा गोल्डन कलर आया है इन पे, देखने में कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं। शिवरात्रि क्या आप इसको बर्थडे पार्टी, किट्टी पार्टी या जो भी गेस्ट आए आप तब भी बना सकते हैं। बहुत ही यम्मी, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ये रेडी है, मैंने इनको धनिया और टमाटर की चटनी के साथ सर्व किया है। शिवरात्रि आप इनको ज़रूर बनाएं, सभी को बहुत पसंद आएंगे आपके घर में। बहुत ही आसान, बहुत ही ईजी रेसिपी है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे कमेंट्स में बताना बिल्कुल नहीं भूलिएगा कि ये आपको और आपकी फैमिली को कैसी लगी। रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हैप्पी शिवरात्रि, टेक केयर।